हाय फ्रेंड्स, मैं कुसुम JSR होममेड रेसिपी में आप सबका स्वागत है और आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ ड्राई फ्रूट्स कस्टर्ड। और फ्रेंड्स, गर्मियों की रेसिपी है और सबको बहुत पसंद आती है, लेकिन मैंने बाज़ार वाला कस्टर्ड बिल्कुल यूज में नहीं लिया है, घर पे ही तैयार किया कस्टर्ड को, उसी से ये बनाया है। तो अगर आप सबको मेरी रेसिपी पसंद आती है और अच्छी लगती है तो प्लीज़ शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो सबसे पहले मैंने ये डेढ़ लीटर दूध लिया है सरस का, और आप दूध कम ज़्यादा भी ले सकते हो। और इसे मैं छान रही हूँ, और वैसे पैकेट वाले दूध को छानना कोई ज़रूरी नहीं है। और हाँ, जो आपके घर में नॉर्मल दूध आता है ना, रोज़ आता है, वो दूध भी आप ले सकते हो। और मैंने दूध को अच्छे से छान लिया और पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे इसके अंदर। और बस अब इसे बॉईल होने रख देते हैं। फ्लेम को मैंने ऑन कर दिया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, दूध में अच्छे से उफान आ गया है, तो एक चम्मच से इस तरीके से कर देते हैं, वरना दूध थोड़ा बाहर निकल जाएगा। और फ्लेम को मैंने एकदम लो कर दिया और अब अच्छे से दूध को पकने देते हैं, बॉईल होने देते हैं। आगे का काम कर लेते हैं। तो ये मैंने आधा बाउल काजू और आधा बाउल ही बादाम लिए हैं और इसे एक दो घंटे के लिए भिगो देते हैं ताकि सॉफ्ट हो जाए, छिलका निकल जाए। और अब बना लेते हैं कस्टर्ड। तो उसी बादाम में से मैंने आठ से दस बादाम और आठ से दस काजू ले लिए हैं और आठ से दस ही इलायची ली है और दो चम्मच मैंने मैदा लिया है। आप कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं, अरारोट ले सकते हैं, आपकी मर्जी है वो ले सकते हैं। तो ये मैंने एक मिक्सी जार का छोटा वाला जार लिया है, तो इसमें बादाम, काजू और इलायची और साथ में ही मैदा डाल देते हैं। और आप इस यहाँ पर चीनी ले सकते हैं, मिल्क पाउडर ले सकते हैं, आपकी जो मर्जी आप ले सकते हैं। और इसे अच्छे से कर लेते हैं ग्राइंड। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से ग्राइंड कर लिया, बहुत ही महीन हो चुका है, बट फिर भी इसमें इलायची का कोई छिलका या बादाम का कोई छिलका रह ही गया होगा, तो मैं इसे थोड़ा सोच रही हूँ छान ही लेती हूँ। तो एक चलनी में इसे छान लेते हैं, बहुत ही आराम से छन जाएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स, रह गया ना, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी नहीं पीछे अच्छे से और थोड़े से रह ही गए थे। तो ये देखिए मैंने छानने के बाद में देखिए आपको कस्टर्ड दिखा रही हूँ, कितना महीन सा और कितना हेल्दी बनकर रेडी हुआ है ना। तो आप इसे स्टोर कर कर भी रख सकते हो एकदम एयर बंद डब्बे में। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही अच्छा बना है। तो बस अब इसमें मैंने थोड़ा पानी डाला है और इसका अच्छा सा घोल बना लेते हैं इसे। और आप पानी की जगह पर दूध भी ऐड कर सकते हो, ठंडा दूध गुनगुना सा। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और दूध देखिए कितना कम हो गया हमारा बॉईल होते होते, है ना, ये देखिए। तो अब डाल देते हैं इसके अंदर मीठा। तो ये फ्रेंड्स मैंने डेढ़ सौ, लगभग डेढ़ सौ ग्राम ही चीनी डाली, मीठा आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। और जो कस्टर्ड घोला था वो भी डाल दिया इसके अंदर ही साथ में। और बस अब इसे अच्छे से चलाकर और चलाने देते हैं, चलने देते हैं कम से कम 10 से 15 मिनट। और ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लगेगा। ये देखिए फ्रेंड्स कितना जल्दी गाढ़ा हो गया ना 10 से 15 मिनट में ही। ये देखिए, तो और चलने देते हैं इसे और आगे का काम कर लेते हैं, है ना। बस ये तो चलता रहेगा और आगे काम करते हैं हमारा। तो काजू बादाम भी अच्छे से भीग कर तैयार हो गए हैं। तो बस बादाम का छिलका निकाल लेते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स मैंने बादाम के सारे छिलके निकाल लिए, तो अब इन दोनों को छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं। और आपको जो ड्राई फ्रूट्स अच्छे लगे और भी डाल सकते हो इसके अंदर। तो मैंने कट कर लिए थे। और देखिए दूध देखिए कितना गाढ़ा हो गया और एकदम हल्का सा रेड कलर आ गया इसमें, क्योंकि जो कस्टर्ड में हमने बादाम डाला था उसका थोड़ा कलर आ गया और, और कितनी देर हो गई दूध को पकते हुए तो उससे भी थोड़ा रेड कलर आ गया। तो जो ड्राई फ्रूट कट किए थे वो डाल दिए मैंने और साथ में और ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे मगज़ के बीज लिए हैं मैंने थोड़े से, और पिस्ता लिए हैं, और पिस्ता की कतरन ली है, और थोड़ी सी किशमिश ली है। और जो ड्राई फ्रूट्स आपको अच्छे लगते हैं वो भी आप ऐड कर सकते हो इसके अंदर। और ये देखिए, तो बस फ्रेंड्स मैंने फ्लेम को ऑफ कर दिया, इसे ठंडा होने देते हैं। और ये देखिए ठंडा होने के बाद में कितना गाढ़ा हो गया है ना, ये देखिए। और अब मैंने एक चम्मच भरकर सब्जा के बीज को भिगो दिया था, तो अच्छे से भीग गए हैं, तो ये डाल देते हैं। बिल्कुल ऑप्शन है, इसे आप अवॉइड भी कर सकते हैं। और अच्छे से कर लेते हैं मिक्स। और अब फ्रेंड्स मैंने एक बाउल लिया है और अब इसमें बाउल में भर लेते हैं इसे, ये देखिए। और अब इसके ऊपर थोड़ी सी जैसे पिस्ता की कतरन, थोड़े से मगज के बीज, थोड़े से कटे हुए बादाम, आप जो डालना चाहते हो ना इसके ऊपर सजाने के लिए वो डाल सकते हो। और फ्रेंड्स इतना हेल्दी है और इतना टेस्टी है, आप एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। अगर आप सबको मेरी ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और थोड़ी सी फ्रेंड्स मैंने जेली डाली है क्योंकि बच्चों को बहुत अच्छी लगती है, आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हो इसे। तो देखिए कैसा बना है। अब आपने पूरी रेसिपी देखी है, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइए कि कैसा बना। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। Thank you so much.